अब हम आपको यह बताएंगे कि जब विपक्ष के इंडिया गठबंधन में कोहराम मचा हुआ है, आपस में विवाद चल रहे हैं, अभी तक सीटों के शेयरिंग को लेकर कोई फाइनल फैसला नहीं हुआ है, कोई रणनीति नहीं बनी है, नेता आपस में लड़ रहे हैं, नेता अभी से यह बयान दे रहे हैं कि हम आपको अपने राज्य में नहीं आने देंगे, हम आपके साथ कोई सीट शेयरिंग नहीं करेंगे। ममता बनर्जी कांग्रेस से लड़ रही हैं, आम आदमी पार्टी कांग्रेस से लड़ रही है, कह रही है पंजाब में आपको सीट नहीं देंगे, और नीतीश कुमार बीजेपी के साथ आने के चक्कर में है। ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी ने भगवान राम का नाम लेकर लोकसभा चुनाव के लिए आज से अपने प्रचार अभियान की शुरुआत कर दी है और उन्होंने अपनी पहली रैली उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में की है और कहा है कि मोदी चुनाव का नहीं बल्कि विकास का बिगुल फूंकता है।
22 तारीख को अयोध्या धाम में प्रभु श्री राम के दर्शन हुए और अब यहां जनता जनार्दन के दर्शन का सौभाग्य मिला है। साथियों, अयोध्या में मैंने रामलला के सानिध्य में कहा था कि प्राण प्रतिष्ठा का कार्य संपन्न हुआ, अब राष्ट्र प्रतिष्ठा को नई ऊंचाई देने का समय है। हमें देव से देश और राम से राष्ट्र के मार्ग को और प्रशस्त करना है। मोदी तो विकास का बिगुल फूंकता रहता है। मोदी तो समाज के आखिरी व्यक्ति के कल्याण के लिए बिगुल फूंकता रहता है। मोदी को न पहले जरूरत थी, न आज जरूरत है, न आगे जरूरत है चुनाव के बिगुल फूंकने की। मोदी के लिए तो ये जनता जनार्दन बिगुल फूंकती रहती है।
तो प्रधानमंत्री मोदी को भी आप देखिए, दिन में चुनाव प्रचार कर रहे थे, उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में थे, शाम को जयपुर पहुंच गए, शाम को मैक्रों को चाय पिला रहे थे और वो कहते हैं कि वो राम और राष्ट्र, ये उनके एजेंडे में सबसे ऊपर है। राम और राष्ट्र, प्राण प्रतिष्ठा और राष्ट्र प्रतिष्ठा। और इस वक्त जब विपक्षी दल चुनाव लड़ने के बजाय एक दूसरे से लड़ रहे हैं और ममता बनर्जी ये कह रही हैं कि वो पश्चिम बंगाल में अकेले चुनाव लड़ेंगी। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ कर रहे हैं, बीजेपी में शामिल होने के चक्कर में है और विपक्षी दलों की यह लड़ाई एक दल दल जैसी बन गई है। एक ऐसा दलदल जिसमें बहुत सारे दल हैं और वो मिलकर दल दल बना रहे हैं, जिसमें सारे दल एक एक करके अब जो है एक दूसरे से ही लड़ाई कर रहे हैं। ऐसे में तब प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी ने लोकसभा चुनावों के लिए अपने प्रचार अभियान की औपचारिक शुरुआत कर भी दी। तो थीम है सपने नहीं हकीकत बुनते, तभी तो सब मोदी को चुनते। और इस गाने में और इस छोटे से वीडियो में प्रधानमंत्री मोदी ने अपने सरकार की तमाम उपलब्धियों को इस वीडियो में उन्होंने समाने की कोशिश की है और जो भी उन्होंने काम किए हैं बड़े-बड़े, वो सब इस वीडियो में देखने को मिलते हैं।